आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं शुक्रवार यानी कि 22 सितंबर 2023 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रास्त पर आधारित होता है। पंचांग के मुख्यतः पांच अंग होते हैं, तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीजों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। और पंचांग की आवश्यकता क्यों? पंचांग हमारा कैलेंडर है, हमारा घर ही है। इससे ही आप किसी भी अच्छे मुहूर्त की गणना कर सकते हैं। किसी भी अच्छे काम करने के लिए अच्छे मुहूर्त की जब जरूरत होती है तो आपको पंचांग का सहारा लेना पड़ता है। तो एक अच्छे पंचांग में ये सभी चीज़ें की जानकारी जो है वो सटीकता से होनी चाहिए, वरना आजकल इंटरनेट से भी पंचांग बताया जा रहा है आपको देख के, जो कि कुछ चीज़ें सही भी है, कुछ चीज़ें उसमें गलत भी है। जो चीज़ें कैलकुलेशन नहीं कंप्यूटर कर पाता वो चीज़ें वहाँ पे गलत ही रहती हैं। जैसे तिथियों का जो समावेश है वो हमेशा आपको इंटरनेट वाले पंचांग में गलत मिलेगा। सूर्योदय सूर्यास्त वगैरह जो है वो इंटरनेट वाले पंचांग में ठीक मिलेगा। तो घबराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। विभिन्न विश्वविद्यालय से छपने वाले पंचांग के आधार पर मैं आपको ये पंचांग बताने वाला हूं, जो कि शुक्रवार 22 सितंबर 2023 के लिए है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी वो भी बिल्कुल सटीकता से मिल पाए। आज का संपूर्ण पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना उन लोगों को दे दें जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनके मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूं। तो उन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं शुक्रवार 22 सितंबर 2023 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2080, शक संवत 1945, कली संवत 5125, माह भाद्रपद माह, पक्ष शुक्ल पक्ष, ऋतु वर्षा ऋतु, आयन दक्षिणायन रहने वाला है। तिथि आज की सप्तमी रहेगी दिन के नौ बजकर छह मिनट तक, तदुपरांत अष्टमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र की बात करें ज्येष्ठा रहेगा दिन के बारह बजकर चौबीस मिनट तक, तदुपरांत मूल नक्षत्र आज आरंभ हो जाएगा। करण की बात करें तो वणिज आज सुबह के नौ बजकर छह मिनट तक रहने वाला है, तदुपरांत विष्टिकरण यानी कि भद्रा आरंभ होगा जो कि रात्रि के आठ बजकर बाईस मिनट तक रहने वाला है, तदुपरांत ववकरण आरंभ हो जाएगा।
योग आज का आयुष्मान रहने वाले रात्रि के नौ बजकर बावन मिनट तक, तदुपरांत सौभाग्य योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा आरंभ ना करें, यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का मीठी दही रहने वाला है। मीठी दही खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता लगेगी। चंद्र राशि की बात करें, चंद्र राशि वृश्चिक है। वृश्चिक राशि में चंद्रमा दिन के बारह बजकर तेईस मिनट तक विराजित रहेंगे, तदुपरांत चंद्रमा का धनु राशि में प्रवेश हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज संतान सप्तमी का व्रत है, साथ ही राधा अष्टमी भी आज है। सूर्य राशि कन्या राशि, सूर्य नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र। आइए एक नजर आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर नजर डालते हैं। सूर्योदय सुबह के छह बजकर नौ मिनट पर होगा, सूर्यास्त शाम के छह बजकर अट्ठारह मिनट पर होगा। चंद्रोदय की बात करें, दिन के बारह बजकर बावन मिनट पर आज चंद्रोदय होने वाला है और चंद्रास्त रात्रि के ग्यारह बजे होने वाला है। ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की जानकारी। आइए भी एक नजर आज के Shubh Choghadiya की स्थिति पर नजर डालते हैं। शुभ समय आज का दिन के बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर दिन के एक बजकर चौवालीस मिनट तक। चर समय सुबह के छह बजकर नौ मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर चालीस मिनट तक। लाभ समय सुबह के सात बजकर चालीस मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। अमृत समय सुबह के नौ बजकर ग्यारह मिनट से लेकर दिन के दस बजकर बयालीस मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की Shubh Choghadiya. आइए अब एक नजर आज के राहु काल और गुलिक काल के स्थिति पर नजर डालते हैं। राहु काल एक अशुभ समय होता है। यह रहने वाले दिन के दस बजकर बयालीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर तेरह मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आप आरंभ करेंगे उसमें आपको असफलता लग सकती है। गुलिक काल एक शुभ मुहूर्त होता है रहने वाले दिन के, यानी कि सुबह के सात बजकर चालीस मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य छोटा मोटा है अगर आपका तो आरंभ कर सकते हैं, इसमें सफलता लगती है। लेकिन किसी भी बड़े कार्य को करने से पहले सिर्फ गुलिक काल या अभिजीत मुहूर्त को देख लेना काफी नहीं है, इसमें और भी चीजों को देखने की आवश्यकता होती है। बेहतर यही होता है कि जब भी आपको कोई बड़ा काम करना है तो किसी अच्छे पंडित जी से आप उसका मुहूर्त जरूर निकलवा लें। अपने मन से नहीं करना चाहिए, बचना चाहिए। हाँ, लेकिन अगर छोटे मोटे कार्य हैं आपके तो गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त में कर सकते हैं। प्रदोष काल की बात करें तो प्रदोष काल शाम के छह बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर चालीस मिनट तक। निशित काल आज का रात्रि के ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर रात्रि के बारह बजकर सैंतीस मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो दिन के ग्यारह बजकर उनचास मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर अड़तीस मिनट तक रहने वाला है। इस समय में कोई भी छोटा मोटा कार्य है आपका तो आरंभ कर सकते हैं आप। विजय मुहूर्त दिन के दो बजकर पंद्रह मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर तीन मिनट तक। गोधली मुहूर्त शाम के छह बजकर छह मिनट से लेकर शाम के छह बजकर तीस मिनट तक रहने वाला है। ब्रह्म मुहूर्त की बात करें तो सुबह के चार बजकर चौंतीस मिनट से लेकर सुबह के छह बजकर नौ मिनट तक रहने वाला है। किसी भी चीज के अध्ययन के लिए जो भी आपके दिमाग में आ नहीं रही है चीजें, कुछ अगर ऐसा है जिसको कि आपको काफी गंभीरता से समझना है, विद्यार्थियों को पढ़ना है, कुछ आपको म्यूजिक सीखना, कोई भी संगीत सीखना है या कोई मंत्र सीखना है, तो उसके लिए सबसे उत्तम जो समय होता है वो ब्रह्म मुहूर्त का ही होता है। इस समय देखेंगे आप, आपको बहुत ही ज्यादा आलस्य आएगा, क्योंकि जो समय कार्य करने वाला होता है उसी समय में हमें आलस्य आता है। आप देखेंगे बच्चों को निंद्रा कम आती है, बुजुर्गों को निंद्रा कम आती है, क्योंकि बच्चे और बुजुर्ग जो होते हैं इनका अभी काम करने का समय नहीं है। लेकिन जवानी में बहुत ज़्यादा नींद आती है, क्योंकि काम करने का समय भी आपका यही होता है। सुबह में निंद्रा बहुत ज़्यादा आती है, क्योंकि सुबह में काम करने का सबसे उत्तम समय होता है। रात में निंद्रा कम आती है शाम में, क्योंकि ये समय बेकार समय होता है, इसमें कोई खास काम आप कर नहीं सकते हैं इसे, जो कि ध्यान लगाकर दिमाग लगाकर करना है। तो इनसे बचने की आवश्यकता है और अपने इंद्रियों पर विजय इसी प्रकार से आप पा सकते हैं। तो मित्रों, ये तो था आज का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म शिक्षा। जय माता दी।